दोस्तों अगर आप एक जबरदस्ट क्रिकेट फैन हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक ज़रू किजेगा दोस्तों पाकिस्तानी खिलारी शॉयब मलिक को कौन नहीं जानता उन्होंने अपनी टीम के लिए कई शांदार बड़े मुकाबले खेले हैं और हाली में टी 20 विशुकप से बाहर हुई पाकिस्तान की टीम में शामिल भी थे दोस्तों पाकिस्तान की टीम ने जिस तरख खिल इस टी 20 विशुकप में दिखाया उसे देख कर सभी हैरान हो गए थे और सब को लग रहा था कि पाकिस्तान की टीम इस विशकप को जीत कर ही दम लेगी लेकिन दूसरा फाइनल आस्ट्रेलिया के हाथों उन्हें हार का सामना करना पड़ा जिसके बाद पाकिस्तान की टीम बहुत दुखी नजर आ रही थी एक तरफ मलिक जहां पर टीम के हारने से दुखी थे वहीं कुछी दिर बाद शोयब मलिक की पतनी भारते स्टार टेनिस खिलारी सानिया मिर्जा ने एक वीडियो अपने सोशल मीडिया पर शेयर किया जिसमें उन्होंने शोयब मलिक के बारे में कुछ ऐसा कहा जिसे सुनकर जरूर बताइएगा दोस्तों दूसरे सेमी फाइनल में पाकिस्तान की टीम T20 विश्वकप से बाहर हो जाने के बाद ये तैय हो गया कि फाइनल में न्यूजिलेंड के साथ अब ऑस्टेलिया की टीम खेलेगी और पाकिस्तान का दूसरी बार T20 विश्वकप जीतने का सपन निक्रिकेटर शोयब मली को लेकर वीडियो शेर किया जिसमें उन्होंने कहा कि शोयब उनकी कदर नहीं करते और वो अब इन से तलाक लेना चाहती हैं इसके बाद उनका ये वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है दोस्तों पाकिस्तान की टीम के मौजूदा स समय के सबसे सरसष्ट खिलारियों में से एक शोयब मलीक और उनकी पतनी भारती स्टार 13 खिलारी सानिया मिर्जा की लाइफ हमेशा सुरकियों में रहती है हाली में स्कॉटलैंड के खिलाफ मुकाबले में सानिया शोयब की वल्लेबाची करती हुई दी लेकिन इसी बीच उ आवाज में इसका जवाब आता है कि उनके घर में रहती हूं और इस जवाब के साथ मैं शर्ब मली के तरफ इशारा करती नज़र आ रही हैं। दोस्तों सानिया मिर्जा के इस बेहतरी मजाकिया वीडियो के शेयर करने के बाद इस वीडियो पर भारती क्रिकेटर रॉबिन उथपा की पतनी शीतल और बॉलिवुड फिल्म निर्देशक फराख खान ने कमेंट करते हुए कहा कि फुल एक्ट्रिस वहीं सभी फैंस भी सान करती दर्शक दिर्गा में नजर आ रही थी जिसे देखकर पता लग रहा था कि दोनों ही पती-पत्नी के बीच में कितना जादा बैयार है बहुजूर इसके कि पाकिस्तान की टीम के टी-20 कप से बाहर होने का दुख शायब शोयब मलिक भूला पाएं लेकिन दोस्तों आप को क्या लगता है क्या पाकिस्तान की टी-20 विशुकप जीत सकती थी हमें अपनी राइक कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं